Smart Meter नहीं, स्मार्ट चीटर है, चीटर, ठीक है, क्योंकि Smart Meter के वजह से लोगों को बहुत ही ज़्यादा मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है। नमस्कार, मैं हूं Purushotam Pandey, स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। आज के इस वीडियो में Smart Meter ना हो के ये चीटर हो रहा है और इसके वजह से जिनका एक हज़ार रुपये का बिल आ रहा था, आज के समय में पाँच पाँच छः छः हज़ार का बिल पे करना पड़ रहा है। तो क्या ये Smart Meter जो जिस मनसे से लाया गया था और अभी जिस जो चल रहा है Smart Meter का झंझट, इससे बहुत सारे लोगों को काफ़ी सारी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। तो इसका क्या है उपाय और किस तरीके से Smart Meter से 100% हम छुटकारा पाएंगे, पूरे डिटेल में बताऊंगा इस वीडियो में। तो वीडियो को पहले से ही लाइक कीजिए, चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए आरंभ करते हैं। देखिए क्या है, यूजली Smart Meter लाने का जो पर्पस था ना, वो ये था कि अभी काफ़ी सारे लोगों के घर में भी इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन आ रही है, लेकिन बहुत सारे लोग इसका बिजली बिल नहीं भर रहे हैं। तो उसमें क्या हो रहा था कि भारत सरकार को, बिहार सरकार को, यूपी गवर्नमेंट को काफ़ी सारा राजस्व का घाटा हो रहा था। तो इन्होंने क्या किया, एक ऐसा मीटर लाया जो प्रीपेड मीटर होगा। तो जब प्रीपेड मीटर की बात की जाए तो उसमें पहले हम रिचार्ज करेंगे, फिर इलेक्ट्रिसिटी यूज करेंगे। तो सपोज देखिए क्या हो रहा था पहले के मामले में, जो हमारा मीटर था वो पोस्ट पेड था, यानी बिल आता था फिर हम उसका पेमेंट करते थे। तो उसमें क्या हो रहा था कि जिनका बिल लगभग एक हज़ार का आ रहा था, अब Smart Meter में लगभग उन्हें पाँच हज़ार तक का प्रीपेड यानी रिचार्ज करना पड़ता है, फिर जाके यूज वो कर पाते हैं इलेक्ट्रिसिटी को। और ये हर जगह का यही किस्सा है। यानी आप देखो आ, कई सारा घर तो बंद पड़ा है, लेकिन हर महीने उनको मीटर चालू करने के लिए, मीटर चालू रखने के लिए रिचार्ज करना पड़ता है, जहां की इलेक्ट्रिसिटी यूज भी नहीं होता है। तो ये झंझट बहुत बड़ा है, ठीक है। और जिस मनसे से लाया गया था उस मनसे से तो इसका एक परसेंट भी काम नहीं हो रहा है। और ख़ास करके बिहार में इसका बहुत बड़ा भौकाल मचा है, ठीक है, बहुत बड़ा भौकाल मचा है। और इवन कि आप सिटी की बात करें, पटना सिटी की बात करें, तो यहाँ पे भी लोग काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं। अब देखिए इसमें हुआ क्या है, आप गवर्नमेंट लेवल पे देखें तो कितना बड़ा गड़बड़ी है, इसका आपको अंदाज़ा चलेगा। सपोज देखिए क्या हो रहा था कि अभी के समय में सेंट्रल गवर्नमेंट काफ़ी सारा ऑप्शन देती है जिन राज्यों में इलेक्ट्रिसिटी नहीं बनता है, ठीक है। तो सपोज बिहार में तो उतना ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी बन ही नहीं रहा, कोई भी पावर प्रोजेक्ट नहीं है वहाँ पे, बड़े बड़े सोलर पार्क भी नहीं दिखेंगे। तो वहाँ पे क्या हो रहा है, इलेक्ट्रिसिटी डायरेक्ट ही किसी और राज्य से परचेज करना पड़ता है। तो अभी इंडियन गवर्नमेंट ने क्या किया था, एक एप्लीकेशन डाला था, या यूं बोल सकते हैं कि एक चिट्ठी लेटर बिहार सरकार के नाम दिया था, और उसमें क्लियरली मेंशन था कि सपोज आप अभी जहां से भी इलेक्ट्रिसिटी ले रहे हो, आप सपोज यदि सोलर से जो इलेक्ट्रिसिटी बन रही है और वो आप लेते हो तो उसका पर यूनिट कॉस्ट जो है वो आपको पड़ेगा 2.5 रुपीज़ पर यूनिट, ठीक है। तो 2.5 रुपीज़ पर यूनिट का कॉस्ट आपको पड़ेगा। तो अब क्या किया गवर्नमेंट ने, क्या किया, ढाई रुपए का पर यूनिट कॉस्ट ना लेके उन्होंने एक बिड निकाला और साढ़े तीन रुपए पर यूनिट का कॉस्ट पे इलेक्ट्रिसिटी परचेज किया। अब देखो ऑलरेडी जो ढाई रुपए पर यूनिट आपको मिल रहा था वो आपने क्या किया, एक रुपए महंगा लिया। और ये बहुत बड़ा कला है जो बिहार गवर्नमेंट ही आ, इसको प्रदर्शित करती है, और इस तरीके से ढाई रुपए का पर यूनिट वाला इलेक्ट्रिसिटी वो साढ़े तीन रुपए में लेती है थ्रू टेंडर, ठीक है, जबकि इजीली अवेलेबल था 2.5 में, ठीक है। चलो अब ये हो गया। अब बहुत सारा कॉस्ट होता है इसके ऊपर भी, आपको सपोज ट्रांसमिशन का कॉस्ट लगता है, इवन इंफ्रास्ट्रक्चर का कॉस्ट लगता है, और ये सारी कॉस्ट एड ऑन होके लगभग बिहार में जो इलेक्ट्रिसिटी पर यूनिट का कॉस्ट था वो लगभग सात रुपये पर यूनिट हो गया, ठीक है। अब नॉर्मल जो आपके घर में बिजली आ रहा है वो सात रुपये पर यूनिट है। अब ये यूनिट जो है ना काफ़ी ज़्यादा बीच में इलेक्ट्रिसिटी का कॉस्ट भी वहाँ पे बढ़ा गया, बढ़ाया गया था। अब जब बढ़ाया गया तो उसमें बहुत ज़्यादा ऑपोजिशन के लोगों ने हल्ला भी किया, तो उस पर अलग से सब्सिडी गवर्नमेंट ने दिया और उसको लगभग पाँच रुपए के आसपास कर दिया, ठीक है। तो चलो इस तरीके से वहाँ पे कॉस्ट पाँच रुपए पर यूनिट हुआ था। लेकिन अभी जो सिनारियो है, अभी क्या है कि Smart Meter जिन जिन लोगों ने लगाया है और जहां जहां भी लगा है, मोस्टली सिटी में तो लगा हुआ ही है, वहां पे काफ़ी सारी परेशानियां हो रही है। और ये परेशानियां इस लेवल की हो रही है, सपोज जिनका मंथली इलेक्ट्रिसिटी बिल पाँच से पाँच सौ से लेके हज़ार रुपये तक का आ रहा था, उनका बिजली बिल जो भरना पड़ रहा है लगभग पाँच हज़ार के ऊपर भरना पड़ रहा है। यानी आप कहाँ देखो हज़ार रुपये भर रहे थे अब, और ये मैं एवे ही नहीं बोल रहा हूँ, यहाँ पे आपको आपको स्क्रीन पे न्यूज़ भी दिखाता हूँ। तो ये न्यूज़ में क्लियरली मेंशन है किस तरीके का भौकाल है। और एक कई लोगों को तो लगभग एक करोड़ तक का बिजली बिल गया हुआ है। तो आप देखो किस तरीके से वहां पे धांधली हो रही है। अब इसका उपाय क्या है? इसका सिंपल उपाय है और साधारण उपाय है जो आप कर लोगे ना तो इस तरीके का Smart Meter से आपको 100% पूरी तरीके से निजात मिल जाएगी। अब वो निजात कैसे मिलेगी? तो देखो सपोज जो भी आपका यूज है या जितना भी इलेक्ट्रिसिटी आप यूज करते हो पर मंथ यदि आपका 200 यूनिट, 150 यूनिट आपका कंजप्शन है या 400 यूनिट तक का कंजप्शन है, तो अभी ये समझो कि यदि SOLAR panel system आप लगाते हो अपने घर में तो 150 यूनिट पे एक किलोवाट लगता है। तो सपोज 150 यूनिट 300 यूनिट है या इवन कि साढ़े चार सौ यूनिट तक का बिजली बिल आ रहा है, तो आप यहाँ पे तीन किलोवाट का SOLAR panel system लगा सकते हो। और जब आप तीन किलोवाट का SOLAR panel system लगाओगे तो यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट असिस्टेंस भी दे रही है। आप तीन किलोवाट के SOLAR panel system पे आपको 78,000 का सब्सिडी भी मिल जाएगा। तो ये कॉस्ट ना लगभग आपको एक लाख रुपए का SOLAR panel system का कॉस्ट आएगा। और जब आप SOLAR panel system लगा लोगे तो आपके यहाँ पे ये जो Smart Meter है ना, ये हंड्रेड परसेंट हटेगा और एक अलग मीटर आके आपके घर पे लगेगा जो दोनों तरह के बिजली को, यानी आप कितना ग्रिड से यूज करते हो और कितना आप ग्रिड में सप्लाई करते हो, उस तरीके का मीटर लगेगा। और आपको कभी भी प्री रिचार्ज करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। हंड्रेड परसेंट आपको पहले जो रिचार्ज करना पड़ रहा है ना, उससे आप हंड्रेड परसेंट छुटकारा पालोगे और हो सकता है कि आपका बिजली बिल हंड्रेड परसेंट जीरो हो जाए और आने वाले समय में आप ज़्यादा ही इलेक्ट्रिसिटी बनाओ, जिसको कि आप बेच भी सकते हो गवर्नमेंट को और बेच के उससे कमाई भी कर सकते हो। तो ये एक तरीका है जिससे आप 100% Smart Meter से जो अभी परेशानियां हो रहा है उससे निजात पा सकते हो। इसके बारे में आपका क्या सोचना है? और देखिए, PM सूर्य घर में आपको रजिस्टर्ड करना है तो P M Surya Ghar dot G O V dot in पे जाके सिंपली अप्लाई कर दीजिए और वहां पे जैसे ही आप रजिस्टर्ड करोगे तो फिजिबिलिटी रिपोर्ट आएगी और फिर आप एम्पैनल्ड वेंडर के साथ अपना SOLAR panel system लगा भी पाएंगे। तो कैसा लगा ये आइडिया Smart Meter से 100% निजात पाने का? कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर करें, चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।